नमस्कार दोस्तों दोस्तों साओधी अरब के पाँच खुबसूरत शहरों की इस लिष्ट में पहले नमबर पर रियाद आता है रियाद साओधी अरब की राजदानी और सबसे बड़ा शहर है यह साओधी अरब के रियाद पिरांत की राजदानी भी है साथ ही इसका संबन नेजद और अलियमामा जैसे इतियासिक छेत्रों से भी है यह अरब पिराइदीप के एक बड़े पठार परिस्तित है और इस शहर को नगर निगम के पंदरा जिलों में विभाजित किया गया है और यह शहर देश के संस्कृतिक केंदर के रूप में भी जाना जाता है रियाद आधोनिक वास्तु सिर्फ इमारतों और इतियासिक इस्तलों दोनों का घर है और यह दुनिया भर के अमेड शहरों में से एक है 30 जनवरी 2023 के अनुमान के अनुसार रियाद की कुल जनसंग के अलगबग 76 लाग 82 हजार है दोस्तों साओधी अरब के पाँच खुबसूरत शहरों की इस लिष्ट में दूसरे नमबर पर मक्का आता है दुनिया का सबसे पवित्र इसलामी शहर मक्का पेगंबर हजरत मौम्मद सहाब का जन्मिस्तान है इस सहर में दुनिया की सबसे बड़ी मजजिद अलमजजिद अलहरम और काबा शरीफ है मक्का शहर वारसिक हज पिर्तियात्रा के लिए भी पिर्सिद है जो इसलाम के पांच इस्तंभो में से एक है हर साल लगबग 40 लाग हजियात्री मक्का शरीफ आते हैं इसलाम के इतियास में मौजूद सबसे महत्पुन मजजिद कबरिस्तान युद छेत्र जबल अलनूर परवत हीरा की गुफा और जमजम वेल जैसे कई जियारत इस्तलों का मक्का शरीफ घर है और यह जद्दा से महज 73 किलो मेटर की दूरी पर एक संक्री घाटी में समुद्र तल से 277 मेटर की उचाई पर इस्तित है 30 जनवरी 2023 के अनुमान के अनुसार मक्का शहर की कुल जन संक्या लगबग 21,50,000 है दोस्तों साओधी अरब के पांच खुबसूरत शहरों की इस लिश्ट में तीसरे नंबर पर मदीना आता है मदीना सरीफ को अदब के साथ मदीना अलमनवरा भी कहा जाता है मक्का के बाद ये इसलाम का दूसरा सबसे पवित्र शहर है मदीना शरीफतीन सबसे पुरानी मदीदों का घर है जिसमें मदीद एकूबा, मदीद नवी और मदीद अलकिबलातैनी यानी की दो किबलो वाली मदीद है मदीना शहर को खुद पेगंबर हजरत मुहमत साब ने बसाया था जन्नत अलबगी भी इसी शहर में है जहां हजरत मुह पेगंबर मुहमत के परिवार और नवीयों की कबरे मुबारक मुजूद है एतियासिक संस्किर्तिक और धानमिक इस्तलों से परिपोण पाक मदीना शहर में बेतरिन शॉपिंग कॉंप्लेक्स रेस्टूरेंट अलमदीना संग्रालिय माउंट ओध और अलनूर मौल है 30 जनवरी 2023 के अनुमान के अनुसार मदीना शहर की कुल जन संकिया लगबग 15,70,000 है दोस्तों साओधी अरब के पाँच खुबसूरत शहरों की इस लिष्ट में चोते नंबर पर जद्दा आता है जद्दा लाल सागर के तड़ परिष्टित इसलाम की सबसे पवित्र नगरी मक्का का मुख्य पिरवेशद्वार है और पश्चमी साओधी अरब का एक पिरमुक शहरी केंद्र है और मक्का पिरांत का सबसे बड़ा शहर है यह लाल सागर के तर्ट परिष्टिस सभी समुद्री बंदरगाओं में सबसे बड़ा बंदरगाओं है इसे साओधी एरब की दूसरी वानेजिक राजदानी माना जाता है जद्दा कुछ सबसे खुबसूरत मस्जिदों बूटिक कैफे और वाटर फिरेंट का भी घर है जद्दा में घूमने के लिए सबसे बेतरी जगाओं में अलर्रहमा मस्जिद, अलसेफ बीच, अलबलद, अथर गैलरी और अलशालल फीम पार्क शामिल है 30 जन्वरी 2023 के अनुमान के अनुसार जद्दा शेहर की फुल जनसंक्या लगबग 48,63,000 है दोस्तों साओधी अरब के पांच खुबसूरत शेहरों की इस लिष्ट में पांचवे नंबर पर दम्माम आता है दम्माम साओधी अरब के पूर्वी प्रांत की राजदानी है जो दुनिया में तेल का सबसे ज्यादा समरत छेतर है दम्माम और इस्टन प्रोविंसिस के बाकी इलाकों के लिए किंग फाद अंतराश्टे हवाई अड़े की सेवा उपलब्द है जो भूमी के छेतरफल के अदार पर दुनिया में सबसे बड़ा हवाई अड़ा है और जो शेयर के उपतर पश्चिम की और लगबग 20 किलोमेटर की दूरी पर इस्तित है दम्माम का किंग अब्दुलजीज सी पॉर्ट फारस की खाड़ी में सबसे बड़ा पॉर्ट है और देश में आयात निर्यात की मातरा के मामले में इस बंदरगा का इस्तान जद्दा के बाद दूसरा है दम्माम में कुछ बेतरें एतियासिक इस्तलमनोरंजन पार्क उब्सूरत समुदरतट और दर्शनिय दीप हेरिटेज विलेज और हाफ मौनबे भी मौजूद है 30 जनवरी 2023 के अनुमान के अनुसार दम्माम शहर की कुल जन संक्या लगबग 13,29,000 है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद दोस्तों